हमारे life में हमारे हालत कितने भी खराब हो फिर भी हम दुनिया को kindness से देख सकते हैं एक empathy के साथ सब के साथ रह सकते हैं इसे beautiful message के साथ आज की short film आती है Like Animals ये three sisters के बारे में एक short story है तो चलिए आज मैं आपको explain करता हूँ Movie स्टार्ट होती है और जो सबसे चोटी sister है ये हमें सब narrate करकर सुना रही है ये हमें कहती है कि आज हमारे मदर का funeral है उनका घर हमें दिखाया जाता है वो कहती कि हमारे मदर के साथ हम तीनों sister यहां रहती थी अब ये मर चुकी है पर फिर भी इस घर में उसकी खुशबू आती है ये जो तीनों sister से अब ये इस घर को sell कर देने वाली है इनका एक brother भी होता है जो city में रहता है ये gay होता है और उसका एक fiance भी होता है इनके brother की fiance को इनकी जो बड़ी बहन होती है ये बहुत ही hate करती है क्योंकि ये बहुत ही annoying होता है ये ऐसा pretend करता है कि already family का part है इस funeral में वो जब बात कर रही होती है तभी भी वो उसे interrupt कर देता है ये फिर अपने sisters होगेती है अगर brother ने इसने शादी की तो मैं इसको मार दूंगी अब थोड़े दिन गुजर जाते है अब ये जो बड़ी sister है जा flight के tickets book किये जाते है उस office में आई है ये जो तीनो sisters है इनका plan है कि वो अब घर sell करेगी और उनका जो रास्ता है वो choose कर लेग अपनी new life वो create करेगी इसके लिए बड़ी sister जो है एक office में आ चुकी है या पे वो flight के tickets book करने वाली है जब वो एक normal price पूछती है तो ये बहुत ही जादा हो जाती है फिर वो economic class की tickets की inquiry करती है ये उसके budget में होता है पर फिर भी ये बहुत ही जादा होती है इसका गर sell होकर उ बहुत ही kind थी मेरी वो favorite teacher थी sister कही थी किस सच है वो बहुत ही kind थी इसके पास पैसे नहीं होते है तो office की lady उसे कहती है कि तुम अभी book कर सकती हो सिर्फ तुमारा credit card मुझे दे दो अभी तुम पे नहीं करना पड़ेगा बड़ी sister भी इसके लिए मान जाती है नेक सिन में हमे जो middle sister है वो दिखाए गई है यह एक teacher होती है अपना student का जो essay होता है यह वो review कर रही होती है उसका student उसे अपना पुरा review पढ़कर सुनाता है यह जब सुनती है तो उसे एक phrase बहुत ही अच्छी लगती है इस phrase को board पर लिखती है यह इसे बहुत ही brilliant लगता है पर जब इसका student इसे elaborate करकर उसे सुनाता है तब इसे पता चलता है कि idiot है और इसे खुझ भी पता नहीं है यह अपने job से बहुत ही frustrated होती है क्योंकि talented होती है पर ऐसे student उसे नहीं मिल पाते है जो छोटी sister है जो हमें story सुना रही है वो wonder करती है जो हमारी mother थी कि क्या वो यहाँ खुश थी इस यह सब celebration करते है और इसके बड़ी sister उसके brother से पुझती है कि house का क्या हुआ कब यह sale होने वाला है brother कहता है कि थोड़ी देर में हम इसके बारे में बात करेंगे sister कहती कि नहीं हम अभी बात कर सकते कोई problem नहीं है brother कहता है कि मैं और मेरे fiance फियांसे जो है हम दोनोंने decide किया है क कि हम इसी घर में अब रहने वाले है यह जब city में रह रह रहे थे इन्हें financial problem हो चुकी है और घर रहना बहुत ही difficult है इसलिए अब इसी घर में रहने वाले है यह बात सुनकर सब sisters बहुत ही disturb हो जाती है जो बड़ी sister होती है वो कहती है कि तुम ऐसा नहीं कह सकते हम सब ने ज रहे थी है तुम ऐसा केसे कर सकते हो फ्यांसे बोलता है कि वो ऐसा कर सकता है मदर की जो विल थी इसमें ब्रदर को सब राइट्स दे दिये गया है हूश सेल करने के लिए इसलिए अब वो इस घर में without objection रह सकता है बड़ी sister फिर इस फ्यांसी पर चीड़ कर ऊपर चली जात पूरे समर तक मैंने वेट किया था कि मुझे कॉल आए उसके बाद पता चले है कि हाउस सेल हो चुका है जिससे हम हमारी नई लाइफ पर लग सकते है जो हमें करना था वो हम कर सकते है पर ऐसा आप कुछ भी नहीं होने वाला अब मैं क्या करू यह रो रोकर वो सब बोल रह नहीं है यह बड़ी सिस्टर फिर अपने आपको समा लेती है और नीचे जाकर अपने ब्रदर से बात करती है उससे पुछती है तुम्हारा जो फ्यांस है क्या उससे तुम शादी करने वाले हो वो कहता है कि हाँ मैं उससे शादी करने वाला हूँ वो पुछती है मदर की ज अपने ब्रदर को भी उसके फियांसे के साथ उसने एकसिप्ट कर लिया है यह ब्रदर कहता है कि सब वर्क आउट हो जाएगा हम यह कर सकते हैं याने कि इस हाउस में वो सब ठीक से रह सकते हैं अब यह छोटी सिस्टर हम से कहती है मेरी मदर हैपी थी या नहीं थी यह मुझे नहीं पता पर वो हमेशा लोगों से काइंड थी यह इतना इजी नहीं होता अपना जो हार्ट है लोग को ओपन करकर देना इस वर्ल्ड में बहुत ही प्यार से रहना हमारे पास भी दूसरा कोई आप्शन नहीं है हम भी अब यहीं करेंगे इस मुवे में हमें दिखाया गया है कि जो सिस्टर्स थी इनका जो हाफिनेस था यह बाहर था जब यह यहां से निकलेगी नहीं लाइफ स्टार्ट करेंगी तब इने हाफिनेस मिलेगा अब यह जो स्टक है तब इनके पास और कोई आप्शन नहीं है यह तीनों सिस्टर्स ने अपना पीस बना लिया है हैपिनेस की जो आइडिया होती है यह अंदर से आने चाहिए अगर आप अपने मन में खुश हो तब यह आप खुश हो सकते हो बाहर की चीजों से आप कभी भी खुश नहीं हो सकते एक बड़ा सा कंसेप्ट यह शौट फिर्म में सिखाती है अगर हम एक्स्टर्नल चीजों में हैपिनेस ढूनते रहे हमेशा हम स्टक रहेंगे क्योंकि हम एक्स्टर्नल चीजों को कभी भी कंट्रोल नहीं कर सकते हमें लगता है कि हम चीजों को कंट्रोल कर रहे है पर कभी भी हम किसी भी चीज के कंट्रोल में नहीं होते इसे एक ब्यूटिफुल मेसेज के साथ यह movie एंड हो जाती है अगर आप कोई वीडियो चलागा तो प्लीज इसे लाइक और कमेंट ज़रूर कर दीजेगा मैं बहुत सारी मुरीज लेकर आते रहता हूँ तो प्लीज इस चानल के सब्सक्राइब कर दीजे और बेल इडिवेशन आइकोन दाने मत भूलिएगा हम फिर से मिलेंगे और एक मुरी के साथ तब तक के लिए थैंक यू और आप अपने आपका ख्याल रखिया